नमस्कार किसान बाईयों ट्रेक्टर जिंक्सन के सापता एक बुलेटिन में आपका स्वागत है आए निजर डालते हैं इस सपता की प्रमुखाबरों पर सबसे पहले बात करते हैं गोधन नयायोजना की 36 गड़ सरकार की इस योजना में अब गोबर से बिजली बनाने को लेकर काम चल रहा है इससे किसानों की आय बढ़ेगी और बिजली भी सस्ति मिलेगी मीडिया से मिली जानकारी के अनुसार 36 गड़ सरकार गोधन नयायोजना के तहट गोठानों के जरिये किसानों और पसुपालकों से गोबर खरीद कर वर्मी कमपोस्ट, सूपर कमपोस्ट खाथ पहले से बना रही है अब उसी गोबर से बिजली तैयार करने की सुरुवात भी 2 अक्टूबर से की जा चुकी है प्रदान मंतरी स्रम योगी मांधन योजना का लाब लेने के लिए आपको हर मैने 55 रुपे जमा कराने होंगे यानि 18 वर्स की उम्र वाले रोजना करीब 2 रुपे बचा कर सालाना 36 रुपे की पैंसन पा सकते हैं अगर कोई विक्ति 40 साल की उम्र से इस स्कीम को सुरू करेगा तो हर मैने उसे 200 रुपे जमा कराने होंगे 60 साल की उम्र पूरा होने के बाद आपको पैंसन मिलना सुरू हो जाएगी 60 साल के बाद आपको 3000 रुपे मैना यानि 36,000 रुपे साल की पैंसन मिलेगी किसानों को लाब पहुचाने के लिए केंद्रवे राज्य सरकारों ने कई योजनाई चला रखी है मद्धिप्रदे सरकार ने भी साथी परियोजना सुरू की है इस योजना के अंतरगत किसानों को उनकी मेहनत का सीधा लाब मिलेगा मद्यप्रदेश सरकार साथी परियोजना लागू करने जा रही है सरकार का मानना है कि इस परियोजना से किसानों को बहुत लाब होगा इस योजना के तहित किसानों को बाजार उपलब धोगा इस से किसानों को अपनी मेहनत का सीधा लाब मिल सकेगा जिससे किसानों की आय बढ़ेगी इस सम्बंद में मद्धे प्रदेश के पंचायत एम ग्रामिन विकास मंत्री स्री महिंदर सिंग सी सौधिया ने कहा है कि मद्धे प्रदेश साथ ही पर योजना लागू करने वाला देश का पहला राज्य होगा पानी के घटते जल इस तर को देखते वे सरकारें खेती का तरीका बदलने पर जोड़ दे रही है राजस्तान सरकार भी सरसों के खेती को बढ़ावा देने के लिए सरसों के प्रमानित बीज सबसिड़ी पर देगी उत्तर प्रदेश में पिछले साल रवी फसलों का अच्छा पदन हुआ था सरकार का लक्षे है कि इस बार उत्पादन और भी ज़्यादा हो इसलिए किसानों को 10,000 कुइंटल बीज सबसिड़ी पर दिये जाएंगे उत्तर प्रदेश में रवी फसलों के अच्छे उत्पादन के लिए रवी उत्पादक्ता गोष्टी 2021 का आयोजन किया जा रहा है किरसी मंत्री ने बताया कि राज्य के किसानों को रवी सी जन 2021 के लिए 50,000 कुइंटल बीज वितरन का लक्षे रखा है इसमें से 10,000 कुइंटल बीज किरसी विबाग के राज के किरसी बीज बंधारों के माद्याम से अनुदान पर वितरित करने का लक्षे निर्दारित किया गया है सेस निजी संस्थाओं के माद्याम से करसकों को उपलब्द कराने की रणननिती बनाई गई है डिजीटल इंडिया को बढ़ावा देते वे उत्तरप्रदेश सरकार ने एक बड़ी घोसना की है राज्य के एक करोड युवाओं को स्मार्टफॉन और टेबलेट फ्री में दिये जाएंगे युपी सरकार ने राज्य के एक करोड चात्रों को टेबलेट या स्मार्टफॉन देने की घोसना की है ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन, बीटेक, पॉलिटेकनिक, पेरामेडिकल, नर्सिंग और इसकिल डवलप्मेंट करने वाले चात्रों को टेबलेट या स्मार्टफॉन मुफ्त दिये जाएंगे इस प्रस्ताओं को केबिनेट की बैठक में मनजूरी मिल चुकी है उत्तरपिदी सरकार ने पिछली दिनों में संपन 2021-22 के विदान सबह सत्र के दोरान 7301.52 करोड रुपे का अनुपूरग बजट पेस किया था जिसमें से 3000 करोड रुपे में युवाओं को स्मार्टफॉन ये टेबलेट देने पर खर्च करेगी महिंद्रा एंड महिंद्रा और एसकोर्ट्स कंपनी ने अगस्त 2021 की तुलना में सितंबर 2021 में ज्यादा ट्रेक्टर बेचे हैं लेकिन सितंबर 2020 से तुलना की जाए तो दोनों कमपनियों की ट्रेक्टर बिक्री में गिरावट आई है देश की सबसे बड़ी ट्रेक्टर निर्माता कमपनी महिंद्रा एंड महिंद्रा ने सितंबर 2021 में 40,331 ट्रेक्टर बेचे हैं घरिलू बाजार में कमपनी की पिछले साल के मुकाबले 8% कम बिक्री हुई है लेकिन निर्यात बाजार में कमपनी ने 25% ज्यादा ट्रेक्टर बेचे हैं महिं एसकोर्ट्स कमपनी ने सितंबर 2021 में 7,995 ट्रेक्टरों की बिक्री की है ट्रेक्टर बिक्री में अगस 2020 की तुलना में इस माद 54.9% बढ़ी है सालना आधार पर देखा जाए तो इस साल ट्रेक्टरों के बिक्री में 30.4% की ग्रावट दर्ज की गई है किसान भाईयों ये थी सप्ता के प्रमुखबरें इनकी पूरी जानकारी आप आमारे मोबाइल एप और वेब साइट पर देख सकते हैं दोनों के लिंक दिये गए हैं अगली सप्ता ऐसी मेहत पॉर्ण खबरों के साथ आप से फिर मुलाकात होगी ट्रेक्टर जंक्सन के साथ चुड़े रहने के लिए धन्यवाद